नगर निगम चुनाव मैदान में अपनी किस्मत आजमा रहे प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला कुछ ही घंटों में हो जाएगा। ईवीएम में बंद मतों की गिनती के लिए जिला निर्वाचन कार्यालय ने अपनी सभी तैयारियां पूर्ण कर ली है। स्टेडियम में मतगणना स्थल पर सिर्फ अधिकृत पासधारियों को ही प्रवेश मिलेगा। मोबाइल और कैमरे के अलावा अवांछनीय सामग्री ले जाना प्रतिबंधित होगा। मतगणना के लिए रविवार सुबह सात बजे स्ट्रांग रूम खोला जाएगा। आठ बजे से मतगणना की प्रक्रिया प्रारंभ होगी। सुबह नौ बजे डाक मतपत्र की गिनती होगी, जबकि साढ़े नौ बजे से ईवीएम मशीनों में बंद मतों की गिनती प्रारंभ हो जाएगी। मतगणना स्थल पर सुरक्षा के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। स्टेडियम परिसर में पूरी तरह से बैरिकेडिंग की जाएगी। गणना करने वाले अधिकारी व कर्मचारियों को मैदान की ओर से प्रवेश दिया जाएगा, जबकि राजनैतिक दलों के अभिकर्ताओं को मुख्य द्वार से प्रवेश दिया जाएगा। अपर कलेक्टर व निर्वाचन नोडल अधिकारी डॉक्टर अभय बेड़ेकर ने जानकारी देते हुए बताया कि मतगणना स्थल पर कैमरे, मोबाइल, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के अलावा अवांछनीय सामग्री पूरी तरह से प्रतिबंधित रहेगी। प्रवेश द्वार पर चेकिंग के बाद ही अभिकर्ताओं को प्रवेश दिया जाएगा।
आम जनता के लिए प्रतिबंधित किया गया है और यहाँ पर सिर्फ पास के थ्रू ही एंट्री है। और जो नेहरू स्टेडियम का पीछे वाला भाग है वहाँ से कर्मचारियों अधिकारियों की एंट्री होगी और सामने वाले भाग से गणन अभिकर्ता जो कि प्रत्याशियों के अभिकर्ता होंगे उनकी एंट्री होगी। यहाँ पर छः एआरओ के हिसाब से हॉल बनाए गए हैं और छः हॉल्स में गणन अभिकर्ताओं की एंट्री होगी जो कि एक कटघरा जैसा बनाया गया है, वो उनके इस तरफ अभिकर्ता रहेंगे और अंदर साइड टेबल्स रहेंगे जिसमें कि हमारे गणना सहायक और गणना सुपरवाइज़र बैठकर गिनती करेंगे, वहीं एआरओ भी बैठेंगे। तो ये इस प्रकार कुल हमने एक सौ साठ टेबलें लगाई हैं जिसमें कि महापौर और पार्षद पद के लिए जो ईडीबी की गणना हो रही है वो टेबलें भी हैं और टोटल सत्तानवे टेबलें हैं जिन पर की मतगणना होगी ईवीएम मशीन से। हमारे पचासी वार्ड हैं और उसमें बारह वार्ड ऐसे हैं जिन वार्डों में आ, मतदान के बूथ जो हैं वो बत्तीस से ज़्यादा हैं। चूँकि मतगणना के राउंड बत्तीस होंगे तो अगर किसी वार्ड में बत्तीस से ज़्यादा बूथ हैं तो उसके एक एडिशनल टेबल लगाई गई है जिससे कि मतगणना बत्तीस राउंड से ज़्यादा किसी भी हालत में ना खींच सके। अब जैसा अभी हम लोग जहाँ पे खड़े हैं ये प्रेस का लाउंज है। प्रेस के लिए एक और व्यवस्था हमने बाहर बनाई है जिसमें जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक चैनल के बंधु हैं वो वहाँ खड़े होकर लोगों की बाइट ले सकते हैं, प्रत्याशियों की बाइट ले सकते हैं। उसके अलावा हमने बाहर जो व्यवस्था बनाई है कि पर्याप्त बैरिकेटिंग की गई है, पुलिस के लिए पर्याप्त व्यवस्था की गई है जिससे कि जिस आदमी को जिस हॉल में जैसे जिस रास्ते से जाना उसी रास्ते से जा सके। मोबाइल हॉल के अंदर पूरी तरह से प्रतिबंधित है और परिसर में भी प्रतिबंधित है। सिर्फ कल ही माननीय आयोग ने हमारे प्रेस के बंधुओं के लिए मोबाइल की अनुमति दी है, लेकिन वो भी प्रेस लाउंज तक सीमित रहेगी। जहां पर मतगणना हो रही है वहां किसी भी स्थिति में मोबाइल अलाउ नहीं किया जाएगा।
डॉक्टर अभय बेड़ेकर ने जानकारी देते हुए बताया कि मतगणना परिसर में मीडिया कर्मियों को मोबाइल ले जाने की अनुमति रहेगी, लेकिन वह एक निश्चित स्थान के आगे मोबाइल नहीं ले जा सकेंगे। Bureau report, MP news, Indore.